राजस्थान नगर पालिका 2023 वाली जो सफाई कर्मचारी की भर्ती है उसको लेके एक नया जो है आप लोगों को अपडेट यहाँ पे मिलने वाला है। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। साथ ही अगर विजिट कर रहे हैं पहली बार यूट्यूब चैनल पर तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर से प्रेस कर लीजिएगा। साथियों यहाँ पे हम आपको पूरी जानकारी यहाँ पे देखो, कल मैंने एक डॉक्यूमेंट से रिलेटेड वीडियो बनाई थी जिसमें 16 डॉक्यूमेंट्स बनाए थे, बताए थे। अगर उस वीडियो को अभी तक आपने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है या फिर चैनल पे विजिट करके आप उस वीडियो को जल्दी से जाके देख लीजिएगा। अभी बात करते हैं इस नगर पालिका भर्ती की क्या अपडेट हमारे पास है। यहाँ पे अखबार की कटिंग आप देख रहे होंगे, सफाई कर्मियों की भर्ती की तैयारी, ऑफलाइन आवेदन होंगे, ये बात फिक्स हो चुकी है कि आवेदन जो है ऑफलाइन होंगे। ये कोटा के अखबार की कटिंग है। नए सफाई कर्मचारियों की भर्ती की तैयारियां शुरू हो गई हैं। यूडीएच प्रशासन ऑनलाइन के बजाय ऑफलाइन ही आवेदन लेगा। ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि अधिकतर श्रमिक अशिक्षित हैं और इसके लिए कैबिनेट मंत्री ने भी सिफारिश की है कि गौरतलब कि राज्य सरकार ने बजट घोषणा में तीस हज़ार नए सफाई कर्मचारियों की भर्ती घोषणा की है, जिसमें जयपुर शहर के दोनों नगर निगमों के लिए पैंतालीस सौ सफाई कर्मचारी भर्ती किए जाएंगे। हालांकि वाल्मीकि समाज ने अधिक कर्मचारी भर्ती करने की मांग की है। वाल्मीकि समाज ने इसे लेकर मुख्य सचिव उषा शर्मा, कैबिनेट मंत्री महेश जोशी और स्वायत्त शासन विभाग के मंत्री शांति धारीवाल, प्रमुख सचिव डॉक्टर जोगाराम से मिला और अपना मांग को सौंपा। तो प्यारे साथियों यहाँ पे अब होने क्या वाला है, देखो इन्होंने यहाँ पे उनको ज्ञापन सौंपा है और इन्होंने क्या कहा है उस ज्ञापन में, ये कहा है कि सबसे ज़्यादा जो भर्ती किए जाएँ वो किसके किए जाएँ, वाल्मीकि समाज के। तो इसमें फिर प्रॉब्लम है, इसमें बाकी समाज वाले हैं फिर वो आवाज़ उठाएंगे, तो इस चीज़ का तो अभी कुछ कह नहीं सकते। लेकिन यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि पहले जैसे अशिक्षित लोगों को भर्ती किया जाता था, कैसे को अशिक्षित लोगों को भर्ती किया जाता था पिछली भर्तियों की तरह, तो अब की बार क्या कर रहे थे, आठवीं पास को ले रहे थे, लेकिन अभी मांग उठाई गई है कि अशिक्षित को ही भी यहाँ पे भर्तियों में लिया जाए। तो यहाँ पे किसको लेके क्या छूट रहती है वो अभी ये जो आपके यहाँ पे ये सारे जो मंत्री जी हैं या फिर ये जो विभाग के जो मंत्री हैं धारीवाल जी, ये इनके ऊपर जो है डिपेंड करेगा कि अब ये वहाँ पे क्या फैसला लेते हैं। हालांकि आपकी नगर पालिकाओं, सभी नगर पालिकाओं से रिपोर्ट जो है वो ले ली गई है। सभी नगर पालिकाओं ने अपने अपने रिपोर्ट जो है अभी कुछ ने दे दी है, कुछ ने दे रहे हैं कि कितनी वैकेंसी, कितना क्या रिक्रूटमेंट उनके पास खाली है। अभी जिन भी नगर पालिकाओं में जैसे जैसे आगे होता जाएगा, यानी कि जैसे जैसे उनका रिक्रूटमेंट का नोटिस वहाँ पे लेते जाएंगे उनसे कि कितनी पोस्ट हैं और कितना क्या इसमें अभी रहने वाला है, तो उसके लिए अभी क्या है कि कर रहे हैं, अभी धीरे धीरे प्रोसेस चल रही है। बाकी अभी आपको जो भी अपडेट रहेगी मैं सबसे पहले आपको प्रोवाइड करवाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अभी एक चीज़ और चल रही है कि जो पहले से नगर पालिका में लगे हुए हैं, कच्चे में जो काम कर रहे हैं, ठीक है, उनको पक्के में करने की बात भी चल रही है कि जो संविदा कर्मी वहाँ पे लगे हुए हैं उनको जो है पक्के में कर दिया जाए, जो पहले उनको प्राथमिकता दी जाए। तो ये भी अभी मैटर चल रहा है। और मैं भाई ये इस बात तो सही है कि जो पहले से नगर पालिका में कच्चे में काम कर रहे हैं इस लॉटरी सिस्टम से अगर सिलेक्शन हो रहा है तो पहले प्राथमिकता उन्हीं को मिलनी चाहिए जो उसमें जो है लगे हुए हैं, ठीक है। ये युवाओं की मांग है, जो भी ये भर्ती देखना चाहते हैं उनकी मांग है। मेरे पास बार-बार मैसेज करके ये बात बोला है कि भाई, तो भाई ये बात सही भी है कहीं ना कहीं कि पहले प्राथमिकता उन्हीं को मिलनी चाहिए जो वहाँ पे संविदा कर्मी लगे हुए हैं। जैसे राजस्थान रोडवेज में भी मान लो भर्ती निकलती है तो फर्स्ट प्रायोरिटी उनको मिलनी चाहिए जो उसमें लगे हुए हैं, पहले से कार्यरत हैं, जो दो दो तीन तीन साल से अपनी सेवा वहाँ पे दे रहे हैं। बाकी आप लोगों की क्या राय है इस बारे में कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। अगर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट से रिलेटेड आप लोगों को कोई भी जानकारी चाहिए, ठीक है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट से रिलेटेड, तो आप लोग मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम जो आईडी है वो है एम डी यादव बानसुर के नाम से जो है इंस्टाग्राम आईडी है, ठीक है। ये इंस्टाग्राम आईडी पे आप मेरे को फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कैसा क्या आप लोगों को चाहिए जो आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, तो भाई इस तरीके से आपको लेटर पैड जो होती है, लेटर पैड होनी चाहिए। जिसके पास भी जीएसटी नंबर है उसके पास लेटर पैड ज़रूर मिलेगी। और लेटर पैड पे आप ये लिखवा के आप ये पूरा टाइप करवा सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद इस पे जो है जो भी आप लोगों का विभाग है उसकी मोहर वगैरह होनी चाहिए यहाँ पे। और यहाँ पे इस तरीके से आप लोगों को ये बनवा लेना है। जिन भी साथियों को कोई दिक्कत आ रही है, यहाँ पे कोई भी समस्या अगर हो रही है तो वो जो है यहाँ पे हमारे साथ संपर्क कर सकते हैं। मैंने अभी भी बताया था कि आप लोग किसी भी प्राइवेट संस्था से बनवा सकते हैं, किसी होटल से, कहीं से भी, किसी हॉस्पिटल से, किसी ठेकेदार से, कहीं से भी जो है आप बनवा सकते हैं। और इंस्टाग्राम पे जल्दी से जाके आप फॉलो कर लीजिएगा और कोई भी जानकारी लेनी है तो वहीं पर आप मेरे से संपर्क करिएगा साथियों। जय हिंद, जय भारत।